हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Chaliye Jante hai india में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। और आज हम बात करने वाले हैं e-Shram card की। तो दोस्तों, e-Shram card क्या है, इसको बनाने के फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, कौन-कौन इसको बना सकता है और इसको, इस योजना को सरकार को लाने की क्या आवश्यकता पड़ी, तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में जानेंगे। और दोस्तों, आपके कोई भी सवाल हो इससे रिलेटेड तो आप कमेंट ज़रूर करिएगा पूरी वीडियो देखने के बाद। और जो नुकसान है वो मैं बताऊंगा आपको वीडियो के बीच में कहीं पर, तो आप समझने की कोशिश करिएगा और ये पूरी वीडियो देखिएगा कि क्या नुकसान होते हैं इस कार्ड को बनाने के। तो दोस्तों, पहले जान लेते हैं कि ये योजना है क्या और इसकी आवश्यकता सरकार को क्यों पड़ी। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि पिछले दो साल पहले जब पहला लॉकडाउन लगा था तो किस तरीके से अफरा तफरी मची थी। तो दोस्तों, सरकार का मानना यह है कि 40 करोड़ लोग जो हैं भारत में वो असंगठित रूप से मजदूरी का काम करते हैं, जिसमें आपके सब्जी बेचने वाले, रिक्शा वाले, फेरी वाले, पंचर लगाने वाले या ऐसे कई सारे लोग जो कि मजदूरी कर कर अपना जीवन निर्वाह करते हैं, टेलरिंग, कारपेंटर, बढ़ई, इस तरीके के लोग हैं जो कैटेगरी है, काफ़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है इसकी दोस्तों। तो ऐसे लोग जो कि किसी यूनियन में नहीं हैं या किसी प्राइवेट कंपनी में काम नहीं करते जिसमें ईपीएफ यानी पीएफ कट रहा हो, तो ऐसी जगह इनका कहीं रजिस्ट्रेशन नहीं है। ऐसे लोग असंगठित मजदूर कहलाते हैं और इनका डाटा सरकार को इकट्ठा करना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि जो लॉकडाउन की स्थिति बनी थी देश में, तो देश के पास या भारत सरकार के पास ऐसा कोई डाटा नहीं था कि उन लोगों की मदद की जा सके ऐसी महामारी या आपदा में। तो यही एक कारण है कि सरकार ने यहाँ पर 404 करोड़ रुपए का बजट इस साल पास किया है और इस योजना को लागू किया है। तो दोस्तों, अगर हम डाटा की ही बात करें तो अभी तक मात्र 4 करोड़ यानी लगभग 10% लोगों ने ही इसमें रजिस्ट्रेशन करा रखा है। और जो लास्ट ईयर वाला लॉकडाउन था उसमें जिन लोगों ने ये कार्ड बनवा लिया था शुरू में ही, तो उनको फ़ायदा भी सरकार ने दिया है। तो दोस्तों, इसके लिए कोई ज़्यादा कागजी कार्रवाई की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पहली चीज़ आप समझ लीजिए कि e-Shram card क्यों बनवाना पड़ेगा या क्यों है इसको बनाने की ज़रूरत। जिस तरीके से दोस्तों दिल्ली, मुंबई, कैलकाटा और बड़े महानगरों में लोग कमाने के लिए जाते हैं, ऐसे ही लोग जो कि, अ, बिहार, यूपी, उड़ीसा, बंगाल यहाँ से आते हैं, तो कई बार होता यह है कि यहाँ पर इनको मजदूरी करने में दिक्कत आती है, यहाँ पर लोग ट्रस्ट नहीं कर पाते कि इनको हम मजदूरी के लिए रखें या ना रखें, तो ये चीज़ें भी सॉल्व इस e-Shram card से हो जाएगी। मान लीजिए कोई बंगाल या यूपी से कहीं काम करने मुंबई या दिल्ली गया है, अगर उसके पास e-Shram card है तो वो ईजिली उसकी वेरिफिकेशन कराने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और किसी कोठी बंगले या कहीं भी काम कर सकता है वो बिना किसी वेरिफिकेशन के। दोस्तों, जितना ही पुराना e-Shram card होगा उतना ही उस व्यक्ति का एक्सपीरियंस भी होगा उसके कार्य में। तो दोस्तों, इससे उसको काम भी इजी रूप में बड़े ही आसानी से उन बड़े-बड़े शहरों में मिल सकता है। वो किसी भी शहर में, भारत के किसी भी शहर में जाकर के उस कार्ड का इस्तेमाल करके काम पा सकता है। तो एक फ़ायदा तो दोस्तों यही है कि इस कार्ड को बनाने से एक आपकी आइडेंटिटी है, ये प्रूव करती है कि आप इस कार्य में कुशल हैं और आपको रखा जा सके। दूसरा दोस्तों फ़ायदा ये है कि सरकार द्वारा जो योजनाएँ टाइम टाइम पर लाई जाती हैं वो इससे आपको सीधे खाते में पैसे मिलेंगे। जैसे कि आपदा आती है, लास्ट ईयर, अ, जिनके कार्ड बन चुके थे उनको पाँच हज़ार रुपये के आसपास मिले थे दोस्तों इस e-Shram card के जरिए, जो कि लॉकडाउन में उनके काम आया था। दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर सिक्योरिटी की तो वो भी अवेलेबल है इंश्योरेंस के रूप में। दोस्तों अगर किसी को भी, किसी भी श्रमिक कार्ड होल्डर को अगर कुछ हो जाता है तो दोस्तों उसके नॉमिनी को दो लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलता है। अगर हम बात करें डिसेबिलिटी की, यानी अगर 80% से आसपास डिसेबिलिटी हो जाती है तो भी दो लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलता है। अगर 50% से कम डिसेबिलिटी होती है तो दोस्तों उसको एक लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलता है। दोस्तों अगर हम बात करें कि अगर शादी ब्याह की, तो शादी ब्याह में भी लड़की की शादी पर भी कुछ पैसे देने की योजना बनाई जा रही है इसमें। और दोस्तों काफ़ी सारी जो योजना के फायदे हैं वो इस पे आपको मिल सकते हैं। बात करेंगे दोस्तों कि इस श्रम कार्ड को बनवा कौन सकता है, तो दोस्तों इसकी काफ़ी लंबी लिस्ट है जिसमें और जितने भी मजदूर वाले काम हैं जो कि आसपास होते हैं, जिनका कोई संगठन नहीं है, वो बनवा सकते हैं दोस्तों। लेकिन अगर आप किसी प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं, पंद्रह से बीस हज़ार रुपये सैलरी पाते हैं, जहां पर आपका पीएफ भी कटता है, और ऐसी सारी, अ, कंपनियों में काम करते हैं जहां आपको अच्छी सैलरी मिलती है और कंपनी लिस्टेड है, तो वहां के लिए ये प्रोसीजर काम नहीं करेगा दोस्तों।
हो सकता है कि आप अगर apply भी करें तो कैंसिल हो सकता है। दोस्तों, अगर बात करें इसकी उम्र की तो 16 साल से ऊपर के कोई भी सदस्य इसको बना सकते हैं और उनसठ साल यानी 59 ईयर तक के लोग इसको बनवा सकते हैं और इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों, इसको बनाने के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो है तीन चीज़ें। पहला, आपके पास आधार कार्ड होना बहुत ज़रूरी है। दूसरा, एक बैंक खाता। तीसरा दोस्तों जो ज़रूरी है वो है मोबाइल नंबर। तो दोस्तों, वो मोबाइल नंबर भी अटैच होना चाहिए आपके आधार कार्ड से, ताकि जो ओटीपी शेयर होगा आधार कार्ड के थ्रू वो उसी मोबाइल नंबर पर आएगा। दोस्तों, आप इसका, इसको अपने मोबाइल के ज़रिए भी e-shram card को फॉर्म फिल कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन ये काम थोड़ा सा पेचीदा है। दोस्तों, यहाँ पर आप परेशानी उठा सकते हैं अगर आप खुद से करते हैं। अगर आपको जानकारी नहीं है तो प्लीज़ आप जाएं अपने नियर साइबर कैफ़े में, जो कि इन सब कामों में एक्सपर्ट होते हैं, उनसे आप कराइए। थोड़ा सा पैसा ज़रूर लगेगा, लेकिन आपका काम इजी वे में हो जाएगा। तो दोस्तों, फ़ायदे आपको इसमें पता ही चल गए हैं। दूसरी चीज़ कि आप जानना चाहते हैं कि इसमें नुकसान क्या होगा, तो दोस्तों इसमें एक परसेंट भी नुकसान नहीं होगा। अगर आप रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो आप करा सकते हैं। यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान आपके साथ कभी भविष्य में नहीं होगा। तो दोस्तों, ये फ़ायदे की योजना है और इससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं। आपका कोई भी सवाल होगा दोस्तों तो आप कमेंट करें, आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। मेरी आने वाली वीडियो में भी आपके सवालों को उठा करके मैं एक अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, जय भारत।